नातनगर के मधुसुदनपूर इलाके के नौरपूर पुस्तकाले के समय गनपती विसरजन में जम कर मार पीठ वी जिसमें आधा दर्जन से अधीग व्यक्ति की घायल होने की सूचना है सूचना पाकर पहुची पुलीस ने सभी घायलों को इलाज के लिए नातनगर के रैफ्रल अस्पताल पहुचाया प्राप्त जानकारी के नुसार रागोपूर टीकर में अस्थापित गनपती प्रतिमा को विसरजित करने के लिए नौरपूर के रास्ते से लेकर जा रहे थे नौरपूर पुस्तकाले के समीब भी गनपती की प्रतिमा स्थापित की गई थी वहाँ पर पंडाल भी बनाया गया था रागोपूर की विसरजन में सामिल लोग हुरदंगई करते जा रहे थे इस पर नौरपूर की लोगों ने बिरोध जताते हुए कहा कि उपर विजली का तार है देखकर प्रतिमा को पार कीजिए इसी बात को लेकर दोनों पक्ष के लोग आपस में भिड़ गए और देखते ही देखते लाठी डंडे चलने लगे और जम कर मार पीच हो गई घटना से आधा दर्जन से अधीक लोग घायल हो गए हैं परतिश दर्सियों ने बताया कि रागोपूर की टीकर के गनपती प्रतिमा विसर्जन में सामिल लोगों ने 11,000 वोल्ट का विजली का तार भी तोड़ दिया है बड़ी घटना होते होते बची मार पीच में घायल नूरपूर निवासी चंदर सेखर ने बताया कि रागोपूर की लोग ट्रैक्टर पर तीन चौकी लगा कर उसके उपर प्रतिमा को विसर्जित करने के लिए लेकर जा रहे थे जैसे ही हम लोग की परतिमा के पास उन लोग की परतिमा पहुँची कि हम लोग अपना जालर खोली रहे थे कि उन लोगों ने सौट सर्कृट करवा दिया और मार पीच सुरू कर दी घायल गनीज कुमार ने बताया कि अगर बिजली का तार तूट कर नीचे गिर जाता तो कई लोगों की जान जा सकती थी वही पुलीज घटनास थलके आसपास गस्त कर रही है और लोगों से सांती बनाने की अपील कर रही है हम लोग आरती कर रहे थे उस दमें लोग मूर्ती लेकर आया बसाने के लिए तब ही हम लोग का जालर लगा हुआ था उन लोग बोल रहा था खोलने के लिए हम लोग खलना सुरक्ट किए तब लोग लोग मूर्ती बुसा दिया और तार में सठा दिया आखROशी कि अरा अनुषाादी लोग सांती वाया हम लोग का नुप्साँण कर दिया जालर का यहां पर बहुत आदमी खड़ा भी था अगर तार गीर रहा था हुआ हम लोग के पास बोलता है कि आप लोग काई नहीं लाइट कटवाना चाहिए आप लोग को हम लोग क्या करते हैं इसलिए नहीं कटवाने बज़ बे बज़ा काम लोग को मारने लाइए कौन कौन था हुआ हुआ है और सुराज नम काई जो यहां चुन्नाव्या का टोटो चलाता हुआ लड़का भी है और नाम तो उतना नहीं जमते हैं लेकिन शकल देखेंगे तो बहुत को पहिचान लेंगे